पर्फेक्ट कॉंपिटीशन में हमने डिसकस किया था फिर हमने क्या डिसकस किया था मोनोपोली का डिसकस किया था अब लास्ट अपने इसमें डिसकस करेंगे मोनोपोलिस्टिक कॉंपिटीशन का तो concept of revenue under different market conditions screen visible है निस अब को मैं जो भी लिख रही हूं इसमें इसमें नेक्स देखो अब इसमें देखो इसमें अपन को कोई अब किया बलते हैं डाइग्रामेटीं वर्शन से नहीं बनाना है चीकर इसमें सर्फ हमको सेमपल स्टेड़ी करनी है वनो पोलिस्टिक वाले में देखो इसमें जो मौनोपोली में क्या होता था कंपेर करना जो जो डिमांड कर्फ बनाई थी मोनोपोली में हमने रिवेन्यू कर उसी को लेकर ही कंपेर करेंगे इसमें देखो टोटल रिवेन्यू ने ऐसे अपट की तरफ था और इंक्रीजिंग था, ठीक कहें था टोटल रिवेन्यू मोनों पॉली में और यह शे डाउनवर्ड की तरफ आ wrappeduğाफा अप्ना average remove और च्यूट इसके नीचे आरज था अपना marginal revenue और बिल्कुल माइनस टक नीचे एजाए ऐसे ठीक है उसमें डाइग्राम कुछ ऐसे बनाओगा तो यहां से कुछ ऐसे आया था अपना marginal revenue ऐसे आया था और average revenue भी ऐसे जा रहा था है न यही डाइग्राम बना था न उसमें बताओ हनी यस मैम यह average revenue ऐसे आथा यह marginal revenue ऐसे था लेकिन जब अपन diagrammatic वे में बनाएंगे तो हम ऐसे बनाएंगे ठीक है ऐसे वाला मत बनाना इतना नीची से अब next इसमें देखो आप लो अब इसको monopolistic में क्या होता है देखो perfect competition की situation मैंने बताई है कि वो mix होती है monopoly exist करती है means one player होता है एक ही seller होता है और monopolistic में क्या होता है oligopoly जो real market situation है न वो यह है किसकी monopolistic की perfect का just opposite हो जाता है monopolistic competition perfect competition में जो goods बिखते हैं सब समझते ध्याना ध्यान से जो जो data बताते जा देखो जो goods बिखते हैं वो seller की choice होती है लेकिन monopolistic में oligopoly आती है इसमें जो goods बिखते हैं वो buyer की वी needs, likes, taste, fashion, preference के according बनते हैं और बिखते हैं तो यह वाली real world की situation है monopolistic oligopoly means एक ही चीज़ के दो या उससे जादा players suppose अगर हम mobile phones में जाएंगे तो mobile phones में सिर्फ oppo की है क्या phones नहीं आईफोन है Samsung है, Vivo है, Redmi है, Realme है, पता नहीं क्या-क्या brands है चीज़ में तो दो तिन players होते है oligopoly, it means goods जो है अपने पास उसके substitutes भी हैं बहुत सारे, substitute means एक good के अलावा दूसरा goods भी जो हम उसमें use कर सकते हैं उसको बोलते हैं अपन इसमें substitutes जिसके दूसरे available रहते हैं अगर एक नहीं है तो उसका दूसरा available है market में उसको बोलते हैं अपन substitutes तो यह real world की situation होती है monopolistic में अब देखो जो concept revenue है monopolistic में इसमें main difference क्या होता है monopoly और monopolistic का MR और AR curve चिक हैं MR and AR curve कर्व वैसे ही बनेगी जैसे उसमें बनती थी बट difference क्या होगा यह जो कर्व होगी यह जादा elastic होती है is more elastic मतब अब मैं हमने elasticity of demand पढ़ा था तो monopoly से जादा monopolistic में क्या होगा जो MR यह जो curve है MR curve और AR curve यह क्या होगी जादा elastic होती है इसमें it means जब monopoly के जो firm जब price इसका मतलब क्या होता है देखो monopoly में क्या होता है इसका मतलब क्या होगा elastic हो देखो जब firm price को बढ़ा देती है तब उसकी जो demand होती है न वो क्या हो जाती है कम हो जाती है दूसरी तरफ monopolistic में क्या होगा जब firm अपने price को बढ़ाती है तो जो उसकी demand होती है न वो more than proportional उससे जादा fall होती है मतलब यहां पे अगर वो price 10% से बढ़ा रही है तो उसकी demand क्या होगी 10% से कम हो जाएगी लेकिन monopolistic firm में क्या होगी जब वो demand price 10% से बढ़ाती है तो उसकी जो demand होगी वो suppose अगर 10% बढ़ रही है तो उसकी जो demand है न उसकी जो demand होगी monopolistic में वोट suppose 10 ने 25% कम हो जाएगी तो more elastic देखो मैंने पहले भी बताया elasticity of demand में elastic का means क्या होता है देखो आप अगर इस concept को day to day life से connect करेंगे elastic means क्या होता है rubber खीचना उसको जितना ज़्यादा खीच पाते हैं तो more elastic होती है demand किसके comparison में monopoly से comparison में वो elastic हो जाती है आ रहा है समझ में मैं क्या explain कर रही हूं कि तो monopoly में less elastic है और monopoly में more than more elastic प्लस क्यों होता है reason क्या है monopolistic में मैंने बताया अभी substitute बहुत जादा है प्रोड़क्स के तो मतलब जैसे जिसे टी का example ले लो टाटा की भी टी है रेड लेवल है फिर क्यों क्यों से आजकल नहीं आती गई है ब्रूप बॉर्ण दुनिया वर का तो oligopoly इसमें क्या बहुत सारे players है तो अगर एक अपनी price 10% से बढ़ा रहा है तो उसके demand क्यों इतने कम होगी क्योंकि उसके पास दूसरे options अवलेवल है तो लोग दूसरे options की तरफ बूफ कर जाएंगे और उसमें उनको जादा कोई loss भी नहीं होता है आ रहा है समझ में तो अगर हम तीनों को एक में करें डाइग्रामेटिक पॉइंट में तो देखो तीनों का यह याद रखना ना concept क्योंकि जब अपन market situation पढ़ेंगे तो यह बहुत अच्छे से याद रहना चीए तो याद रखना monopoly और monopolistic का कर्व सेम जाएगा नेक्स देखो इसमें अब एक चीज बटाती हूँ सब्सक्राइब यहां से एक लाइन देख लिए यह मोनोपोली के लिए नेक्स देखो जस्ट इसके नीचे से यहां से एक यह देखो तिक और अगर मैं इसको यहां से क्रॉस करूं यह ऐसे देखो मैंने तीनों कर्व एक साथ डाल भी उसमें यह वाली कर्व जो रहेगी तो यह समझो यह मोनोपोलिस्टिक की रहेगी मोर इलास्टिक बोला था ना ठीक और यह वाली जो नीचे वाली है यह किसकी रहेगी है मोनोपोली की और ये वाली किसकी रहेगी पर्फेक्ट की आ रहा है समझ में इसमें elasticity of demand जादा होती है तो one से जादा होगी और इसमें उतना ही होगा या उससे कम होगा ये है अपना ऐसे दिखो ये less than one ये more than one और पर्फेक्ट में क्या होता है माइथ है इसमें इन्फिनिटी रहती है demand कुछ नहीं हो सकता है इसमें इसका तो ये है पर्फेक्ट का ये आया समझ में कौन सी कर्व है ये बताओ डिमांड कर्व कौन सी कर्व है ये डिमांड कर्व आ रहा है समझ में ये डिम वाली जो कर्व है नहीं मोनोपोली की है थीकि आ अपने आए कौन सी कर्व है इसको डी वन कर देना मोनोपोलिस्टिक की और ये जो पर्फेक्ट वाली है ना इसको डी पी यह perfect है ना, demand कौनसी curve है यह, demand curve under perfect competition. तीक, यहोगा अपना revenue, यहाँ पर price होगा आपका, तीक, और यहोगा आपका output. यहाँ तक कोई doubt कहीं पर? नो मैं. ठीक, अब अपन, यह था revenue, अब अपन cost पड़ेंगे, ठीक, याद रखना मैंने फिर से बता हैं, कि जो market situation होती है. ठीक, अब देखो, next हम पड़ेंगे इसमें. ठीक, अब देखो, जो market situation होती है, उसमें goods भिक रहा है, यानि sell हो रहा है. ठीक, और उसका मुसकी cost इसे क्या करते हैं, minus करते हैं, तो selling minus cost price क्या होता है, profit होता है, ठीक है, तो हम जब market situation बढ़ेंगे, तब हम profit के बारे में study करेंगे. तो यहाँ पे जो selling की बात हो रही है, यह मैंने किस से बताया आपको revenue से, revenue मैंने आपको बताया था, total sales बताया था, total revenue मैंने आपको बताया था, total sales, यह सब मैंने concept करवाए हैं, आपको याद रखना, तो अभी हम theory of revenue पढ़ रहे थे, अभी हम पढ़ेंगे theory of cost, तो जब यह तो factors हम single single पढ़ लेंगे, तब हम direct इसमें हैंगे market situation में, किसको study करेंगे हम फिर उसमें profit को, तो class miss मत करना बोलने का मतलब यह है कि एक भी ने, तो पूरा concept खराब जागा, तो अब हमारा next topic में start कर रहे हूं, theory of cost, तो cost क्या होती है, cost की definition बताओ मैं को कोई, simple cost क्या होती है, एक product के ready जब होता है, तो उसमें बहुत सारे expenses होगे, जैसे कि वो product जो बन गया तो उसके raw materials वगेरा तो हो गया, लेकिन उसमें दूसरी cost भी होती है, वो go down पे रखा है, तो उसका rent देना है, तो power expenses हैं, तो उसके lightning expenses हैं, तो इन सब को बोलते है, overheads, expenses का दूसरा नाम होता है overheads, जो indirectly affect करते हैं एक cost को, तो जो expenses होते हैं, एक product के ready होने में वो होती है, अपनी cost, यानि cost of production भी बोल सकते हैं, तो cost की definition clear होई, cost direct भी होगी, और indirect भी होगी, direct means क्या होती है, वो जो directly use हो रही है, suppose अगर हम shoemaking का काम कर रहे हैं, एक firm है, वो shoemaking में काम करती है, suppose अगर आप Reebok के shoes ले लो, तो उसमें जो shoe, उसका क्या रहेगा, उसका direct cost, उसमें leather का cost रहेगा, प्लस क्या रहेगा, उसमें lace जो रहती है, shoelaces वो, प्लस उसमें उसकी designing का cost रहेगा, ठीक है, उसमें जो research and development होता है, देखो जो branded shoes होता है, प्लस क्या होता है, और क्या हो सकती है, direct cost, इस shoe की बताओ, labor, जो labor, उस shoe को ready कर रहा है, उसका cost, labor, lace, design, R&D, तो यह सब, लेकिन अब indirect cost क्या हो जाएगी, उससे regarding, देखो आप लो, factory में जहां काम हो रहे है, वहां सिर्फ shoes नहीं बनते हैं, अब Reebok में सिर्फ shoes नहीं बनते है उसके track suits वगरा बनते हैं, तो वहां पर दोनों काम होगा, two का भी दूसरा, तो कौन सी cost किसके लिए यह बताना मिश्किल है, तो indirect cost क्या होगी, जहां वो factory के खर्चे हैं, फिर उस factory का rent, उसो दोनों सीज के लिए lightning, power का use हो रहा है, तो यह define नहीं कर सकते हैं, यह expenses, तो ऐसे expenses को बोलते हैं, indirect, तो direct और indirect का definition clear, बताओ कोई difference है, sorry, कोई doubt है, direct cost और indirect cost को लेकर के, तो पूछो चलती से हैं, नहीं तो फिर आगे बढ़ते हैं, Yes, mağam. Doubt हैं? smile, पताओ, प्रस्यांद, कोई doubt? Aditi, Shubham? No, ma'am. Apparently, meaning all, ma'am? No, ma'am. Look next, μ next, mene. अब अपन three types of cost इसमें study करेंगे first हम इसमें study करेंगे money cost second करेंगे हम opportunity cost और third करेंगे अपन इसमें real cost तो हम three type of cost इसमें study करेंगे money cost क्या होता है जो term होता है cost of production ठीक है mic mute करो अकांचा किसका पता निम आई कॉन जो cost of production होता है वो क्या refers करता है money expenses refers to money expenses incurred in the production of a commodity जो अभी मैंने बताया न ये वही है money expenses जो incurred होते हैं किसी production of commodity में मतब किसी भी commodity के production में जो real money use होती है उसको बोलते है cost of production अब next उसमें देखो कौन-कौन सी cost अब इसमें include हो सकती है raw material ये मैंने अभी बताया है सेम वही चीजें फिर wages and salaries obvious है हम labor है उनको wages देंगे salaries देंगे फिर देखो मैंने बताया था power charges लगते हैं फिर क्या लगते हैं इसमें पे करते हैं ओनाउन वगठा का ठीक है फोर एनी अब नॉर्म लॉसेश फिर हम टैक्सेश भी पे करते हैं लाइसेंस फी डूटी इस फीज अम ये सब पे करते हैं फिर क्या है इसमें एक हो मिस्लीनियस बिजनेस एक्सपेंसेज जो है अपने पास सपोज मार्केटिंग और एड़र्टाइजिंग के एक्सपेंसेज सेलिंग कॉस्ट और ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट है ठीक है यहाँ जो प्रॉफिट एक एंट्रेप्रिनर अर्न करता है वह भी तो उसका rate of return होता है यह भी cost एड़ हो जाती है देखो वह profit जो earn करता है वह भी हमसे तो यह दुनिया बर की जो cost होती है जिसमें money expenses included है money ठीक है real money यह real cost से connect मत करना हम money cost की बाद करें इसमें real money involved होता है एक commodity के production में उसको बोलते हैं अपन money cost ठीक है अब इस money cost को हम two parts में divide करते हैं एक होती है explicit cost और एक होती है implicit अच्छे से ध्यान से समझना चीज़ों को ठीक तो explicit cost कौन से होती है वो cost जिसमें money expenditure involved होगा ठीक है इस cost को accounting cost भी बोलते हैं implicit cost कौन से होती है value of factor of production input value input value याद रखना input और output का difference समझो input value जब हम उनको उसमें क्या कर रहे डाल रहे सपोज land जब हम ले रहे तो जब हमने land purchase की होगी तब ठीक यां labor तो जब हमने labor का recruitment वगरत किया होगा ठीक है तो हमने अभी input वालब डाला है capital तो जब हमने capital arrange की होगी managers organization ठीक है तो यह जब बन रही थी देखो किसी चीज की production की cost अलग है लेकिन उन चीजों को arrange करने का और उसमें जो expense होते है उसको बोलते input value of factor of production यह कौन करता है put in by entrepreneur यह कौन करता है यह सब arrange entrepreneur खुद arrange करता है इसमें क्या लिखा रहे था normal return of money normal return on money यह क्या होता है normal return profit जितना भी वह उसमें capital invest किया factors of production में जैसे land purchase की labor को hire करवाया capital लिया market से plus entrepreneur है तो उसको खुद का profit चीए तो इसको बोलते है normal return on money तो यह जो normal profit का निकालते है इसको बोलते है normal return on money तो यह सबकी जो cost होती है इसको बोलते है implicit cost जो self-owned या self-employed resources होते हैं उसको बोलते है implicit cost आ रहे है समझ में किसे को doubt है तो पहले है तो फिर ही मैं आगे बढ़ूंगी तो ऐसी cost जिसमें money expenditure नहीं होता है starting में दिखता नहीं है हमने interview conduct किया interview हुआ hiring होई तो input value जो भी उसमें लग रही है उसको बोलते है implicit cost तो money cost बताया मैंने इसके इस सब लिखा भी दिये मैंने आपको points तो देखो इसके तो तो money cost के लिए definition लिखो जिसमें हम सबसे वहले explicit cost की लिखेंगे मैं अपना जो कॉलेजे माम हो हेम्चन साहू निवर्सिटी से ना माम हेम्चन साहू नहीं हम्चन यादव हाँ उससे अपिलेटिड़ है ठीक है देखो एक्स्पिसिट कॉस्ट की डेफिनेशन है लेफ्ट विच ऑथर का नाम है जिसने यह definition दिये explicit cost are those cash payments which firm make to outsiders for their services and goods same implicit cost में left which का देखो इसमें एक चीज याद रखना definitions आपको तो exam में लिखनी ही है हर topic में starting में दो से तीन तो कुछ definitions जब आपको book में tough लगती है या landy लगती है तो आप लोग अगर google करते हैं और उसमें आपको short definition मिलती है तो आप exam में वो भी use कर सकते हैं कि जो book में लिखी है definition हम वही लिख रहे है एंड number of definitions है आप ले सकते हैं बट यह है कि definition सही लेना गलत मत लिखने जांग ठीक है तो यह दो definitions है explicit implicit तो money cost complete हो है कलपन opportunity cost और real cost करेंगे क्योंकि अभी time complete होगे almost class left हो जाएगी कभी भी क्लीर सब्को Yes ma'am